पिछले गिववे के विनर्स और नए गिववे का अनौसमेंट दोनों ही इस वीडियो में हैं बाकी पूरी स्टोरी जरूर से रेखना इतने ट्विस्ट है कि आपका दिमाग घूम जाएगा कबीर अपने पावर्स को अच्छे से इस्तमाल करना जानता है और मुझे उसकी पावर्स चाहिए मांगने पर वो देगा नहीं और हम उससे छीन भी नहीं सकते उसे मार भी नहीं सकते क्यूंकि अगर उसे मार दिया तो उसकी सक्तियों का राज उसके साथी खत्म हो जाएगा हम उस पे नजर रख रहे हैं कबीर ने अब तक किसी को पावर्स नहीं दी है ना ही वो देगा हमें कबीर से उसकी पावर्स निकलवानी होगी हाँ वो अरजुन को अपनी पावर्स दे सकता है लेकिन ये भी रास्ता पॉसिबल नहीं आखिर ऐसा कौन है? जो हमारी बात माने और कबीर भी उसकी बात सुनता हो ये वो है जिसने पहले ही कबीर का भरोसा जीत रखा है बस हमें सही वकत आने पे उसे सही जगे पहुचाना है वो कबीर का सबसे ज़्यादा करीबी है अर्जुन से भी ज़्यादा कबीर उस पे अंधा विश्वास करता है ऐसा कौन है? मनोहर अरे बापरे, मनोहर कहां से आ गया? भाई ये तो बहुत मारता है अरे बापरे, बचाओ भाई, इससे यहां कुछर नहीं ना लिया डरो मत, मैं कबीर के साथ नहीं, बलकि इनके साथ हूँ ये है मनोहर, नहीं नहीं, उसका हम सकल अच्छा, ये नकली है, हम तो डरी गए ये है पावरफुल मनोहर, और ये है बिना पावरवाला मनोहर बिना पावरवाला मनोहर, कबीर से दोस्ती करेगा हम जो कबीर के लिए मुश्किले पैदा करेंगे उससे बचाने का नाटक करेगा और सही समय आने पे ये पावरफुल मनोहर कबीर के सामने आ जाएगा वो मनोहर को बहुत मानता है इसके पावर्स मांगने पे कबीर मना नहीं कर पाएगा तुम जो भी करोगे तुम्हे परफेक्ट तरीके से करना होगा अगर कबीर को शक हुआ तो वो तुम्हे तुरंत मार देगा मैं मनोहर का रूप ऐसे अपनाओंगा कि चाहे अगर मनोहर खुद भी क्यों ना आ जाए वो भी मुझे नहीं पहचान पाएगा जब तक कबीर को हमारे प्लैन के बारे में मालूम पड़ेगा तब तक वो पावर्स मेरे पास आ चुकी होंगी लेकिन बॉस अगर कबीर को शक हो गया तो तो समझ जाना अर्जुन को मारने का वक्त आ गया है मम्मी को मेरे पावर्स के बारे में मालुम पड़ चुका है और वो गुंडे भी मुझसे ये पावर्स छीनना चाते है पता नहीं ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ क्यों मैं इस दलल में फस्ता ही जा रहा हूँ वहाँ देखो वो रहा कबीर सुनो जो भी करना संभल के करना गड़बर की कोई भी गुंजाइस नहीं होनी चाहिए तुम लोग भी रेडी रहना थोड़ा भी टाइमी हिला तो समझो प्लैन खतम बेस्ट अफ लख जब तक ये पावर्स मेरे पास है तब तक मैं इन मामलों से निकल नहीं पाऊंगा मुझे बड़ा शौक था सूपर हिरो बनने का अब जेलो मैं हूं मनोहर ये कौन चिला रहा है ये पागल वागल है क्या चिला क्यों रहा है कबीर इधर ही देख रहा है पता नहीं कौन है छोड़ो मुझे अकेल ही सब कुस ठीक करना पड़ेगा चल जल दी मुझे बिठाओ और तुम रेडी रहना ओके निकल निकल मैं ही हूं इस दुनिया का रक्षक मनोहर ये बार बार मनोहर का नाम क्यों चिला रहा है एक सेकेंड थोड़ी दिर पहले ये अलग कपड़ों में था और अब अलग कौन हो बाई तुम और बार बार मनोहर का नाम क्यों चिला रहे हो मैं मनोहर को बहुत मानता हूं और उसकी तरह बनना चाहता हूं लेकिन अफसोस ऐसा हो नहीं सकता हम आम लोग है और हमारी जिन्दगी यहीं तक ही है यहीं जीना है और यहीं मर जाना है सपने देखने के पैसे नहीं लगते कोई भी देख सकता है चलो ठीक है मैं चलता हूं कबीर रुको एक सेकेंड तुम्हें मेरा नाम कैसे पता मुझे सब पता है मेरे एक दोस्त ने मुझे तुम्हारा नाम बताया था और मेरे दोस्त का नाम है शिव वैसे कभी हार नहीं मानना चाहिए कबीर याद करो मनोहर के लाइफ में कितनी सारी मुझकिले आई लेकिन उसने हर मुसीबत का डट के सामना किया जो सच्चा होता है और कभी निराश ना हो उसे कोई भी नहीं हरा सकता आप से बात करके अच्छा लगा आप तो मेरा नाम जानते हो मैं कबीर और आप मैं मनोहर लगता है आप मनोहर के कुछ ज़्यादा ही पसंद करते हो नकली मनोहर और कबीर की दोस्ती हो चुकी है और जैसा आपने कहा था बिल्कुल वैसा ही हुआ है अब बारी है कबीर को पावरफुल मनोहर से मिलवाने की यानि तुम से एक बार ये प्लैन चल गया तो कबीर की पावर्स मेरे पास होगी अब क्या करना है बॉस कबीर पे नजर रखो सही मौका देख के उस पे अटैक करना अगर वो अपनी पावर्स को यूज करे तो उसे डिशार्ज होने तक टाइम वेस्ट करो और अगर ना कर पाए तो जैसा प्लैन किया है बिल्कुल वैसा ही होगा गोलियों से बचाने के लिए नॉर्मल मनोहर एन वक्त पे एंट्री लेगा गुंडों को खत्म करने के बाद कबीर के मन में ये सवाल जरूर आएगा कि ये नॉर्मल मनोहर है कौन तब तुम्हें उस मनोहर से अपनी पोजीशन एक्सचेंज कर लेनी है और ऐसी दमदार एक्टिंग करना कि कबीर को विश्वास हो जाए कि तुम ही हो दर्यल मनोहर कबीर से जानने की कोशिश करना कि उसके पास कौन-कौन सी पावर्स है और सेफटी के लिए उससे उसकी पावर्स मांग लेना वो तुम्हें मना नहीं कर पाएगा जैसे ही वो पावर्स तुम्हें मिले वो मुझे लाके दे देना ओके बास रुख जाओ कबीर पहले हमसे तो मिल लो तुम लोग फिरा आ गए मार खाने कबीर अभी भी वक्त है अपना सादा पूरा करो वरना इस शहर में चैन से जीना मुश्किल हो जाएगा अगर मैंने ये पावर्स तुम्हारे बॉस को दे दिया तो वैसे भी सबका जीना हराम हो जाएगा तुम सिर्फ एक स्टूडेंट हो इन सब के बारे में मत सोचो पढ़ाई करो खुश रहो तुम और तुमारी फैमिली की पूरी लाइफ आगे पड़ी है उसके बारे में सोचो कबीर चलो हम तुमसे एक वादा भी करते हैं अगर तुम ये पावर्स खुशी-खुशी हमें दे दो तो हम तुमारी फैमिली को कभी तंग नहीं करेंगे मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा तुम बहुत जिद्धी हो कबीर तुमने खुद अपनी मुसीबत चुनी है हे भगवान ये सब क्या चल रहा है वहाँ इतनी भीड क्यों है तुम यहां से चले जाओ यहां बहुत ख़तरा है ये सबी गुंडे तुम्हें मारना चाहते है मैं तुम्हें छोड के नहीं जाओंगा अरे ओ भाई ना हमारा तुम से कुछ लेना देना है और ना तुम्हारा हम से तो चुप चाप पतली गली से निकलो हाँ ये ठीक कह रहा है तुम जा यहां से मैं नहीं जाने वाला अभी बुलाता हूँ पुलिस को ये एक बार बोला तो समझ नहीं आया पुलिस को बुलाना है ले बुला अरे बेवकूफ इसे क्यों मार दिया इसकी क्या गलती थी जो हमारी बात नहीं मानेगा हम उन सब को मार देंगे फिर चाहे वो तुम ही क्यों नहीं हो लगता है तुम लोगों को बताना पड़ेगा कि मैं कौन हूँ या ये भगवान ये बैटरी डिस्चार्ज है अब तो ये पावर्स भी तुम्हारा साथ नहीं दे रही है कबीर अभी भी मौका है हमें सौब दो तुम ये दो गोड़ी के गुंडे मेरी पावर्स को कभी हासिल नहीं कर पाओगे हमने बहुत रिक्वेस्ट कर लिया लेकिन अब तुम्हारा वक्त खतम होता है मरने के लिए तैयार हो जाओ कबीर तीन दो एक नहीं ये क्या हुआ तुम सामने की वाए चिंता मत करो कभीर मैं बिलकुल ठीक हूँ इतनी गोलियां खाने के बावजूद तुम खड़े कैसे रह सकते हो भाई इसे तो खरोच भी नहीं लगी एक भी खून की बूंद नहीं दिख रही है गोली लगी नहीं है लेकिन लग जरूर सकती है हट जा हमारे रास्ते से मेरा तुम से कोई लेना देना नहीं है अगर तुम नहीं हटते हो तो तुमारा भी वही हालोगा जो पीछे पड़े उस आदमी का हुआ है मैं कभीर को अकेला छोड़के नहीं जाऊंगा तुम्हें जो करना है कर लो ये गुन्डे मजाक नहीं कर रहे है इन्होंने उसे पहले ही मार दिया है प्लीज हट जो आगे से तुमने मुझे बहुत मोटिवेट किया है और मैं नहीं चाहता कि मेरे कारण तुम्हारी जान चली जाए हटो आगे से मैं इनसे निपट लूँगा नहीं कबीर मैं तुम्हें छोड़के नहीं जाऊंगा तुम लोगों को जो करना है करो मैं यहीं खड़ा हूँ ठीक है फिर तीन दो एक नहीं कुछ नहीं होने वाला है मुझे ये हो क्या रहा है और आखिर तुम हो कौन ये कबीर कम था क्या कि एक और आ गया ये तुम्हारी बंदू के मेरे लिए खिलाना है अगर गोलियों से चोट नहीं लग सकती तो हम तुम्हें हातों से मारेंगे या आप कौन है और आप पी इनकी गोलियों का असर क्यों नहीं हुआ अब समय आ गया है तुम्हें अपना असली रूप दिखाने का अगर तुम्हें मेरी सच्चाई जाननी है तो पीछे मुड जाओ और जब तक मैं ना कहूं पलट के मत देखना ठीक है कबीर दूसरी ओर देख रहा है अब तक सब कुछ सही हुआ है लेकिन आगे अब तुम्हें समालना है कोई गडबड मत करना नहीं तो एंड में आके सब खराम हो जाएगा चिंता मत करो मैं देख लूँगा पीछे मुड ओ कबीर मनोहर आप हाँ कबीर मैं मुझे शिव ने तुम्हारे पास भेजा है आप इतने समय से मेरे आस पास थे लेकिन फिर भी मैं आपको नहीं पैचान पाया मनोहर आप पहले मेरे सामने क्यों नहीं आए मैं पहले ही तुम्हारे सामने आ जाता लेकिन मैं सही समय का इंतजार कर रहा था मुझे खुशी है कि ये पावर्स तुम्हें मिली और मुझे ये भी देखना है कि तुम इन पावर्स का कैसे इस्तमाल करते हो जरूर मनुहर क्या मस्त एक्टिंग की है तुमने अरे अरे थैंक यू बॉस ने जैसा सब कुछ प्लैन किया था बिलकुल वैसा ही हुआ है और ये बताओ तुम लोग को ज़्यादा चोट तो नहीं लगी मेरे मुकों से अरे नहीं नहीं लेकिन तुम ये बताओ तुम दुनों को गोलियों से तो चोट नहीं लगी ये रवर की गोलियों से कैसे चोट लग सकती है क्या गजब प्लैन बनाया है बॉस ने साब भी मर गया और लाटी भी नहीं तूटी चलो अब बॉस को ये खुसकपरी सुनाते हैं मनोहर मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे इस्तमाल करते हैं ये देखिए मनोहर ये कुछ ऐसा दिखता है काफी अलग सा है वैसे इस सूट की पावर्स क्या-क्या है कबीर मैं इसके साथ तेज भाग सकता हूँ मुझे चोट नहीं लगती और मैं बहुत उचा कूद भी सकता हूँ मैं आपको दिखाता हूँ अब ये देखिए मनोहर चलिए मैं आपको एक और मस्चीज दिखाता हूँ बहुत अच्छे कबीर लगता है तुम अपनी शक्तियों को अच्छे से इस्तमाल करना सीख चुके हो हाँ अल्मोस्ट लेकिन कबीर तुम तो जानते ही हो जबसे तुम्हें ये पावर्स मिली है तबसे बुरे लोगों की भी नजर तुम पे आ चुकी है धीरे धीरे करके इन पावर्स के बारे में सब को मालूम पढ़ जाएगा और तब इसे बुरी शक्तियों से सम्हालना बहुत मुश्किल हो जाएगा आपकी बात तो सही है मनोहर और ऐसा होना सुरू भी हो चुका है अगर आज आप नहीं आते तो पक्का वो गुंडे मुझे ये पावर्स छीन लेते हाँ और इसलिए मैं चाहता हूँ तुम कुछ समय के लिए ये पावर्स मुझे सौब दो मैं इसे समभाल के रखूंगा और जब महौल थोड़ा सांत हो जाएगा तब मैं तुम्हें ये लोटा दूँगा क्योंकि मैं हर वक्त तुम्हारी सहायता के लिए मौझूद नहीं रह सकता और ये पावर्स किसी गलत हातों में लगनी भी नहीं चाहिए मुझे भी लगता है आप सही कह रहे हो मनोहर आपके पास ये पावर्स ज़्यादा सेफ रहेंगी लीजिये मनोहर इसे समभाल ये शुक्रिया कबीर वक्त आने पे मैं खुद ये पावर्स तुम्हें लोटाने आ जाऊंगा बॉस आपका प्लैन काम कर गया कबीर हमारे जाल में फस गया उसने अपनी मर्जी से खुशी खुशी अपनी ये पावर्स मुझे दे दी अच्छा दो कहा है वो पावर्स ये लीजिये बॉस अब मैं बताऊंगा उस कबीर को धोखा देने का अंजाम पूरी दुनिया पे मैं राज करूंगा अब वक्त है पावर्स इस्तमाल करने का याँ ये काम क्यों नहीं कर रहा है कबीर ने यही दिया था ना हाँ हाँ बॉस यही था उसने तो मेरे सामने इसका इस्तमाल किया था तो अब ये काम क्यों नहीं कर रहा कैसे करेगा वो नकली है कबीर तुम यहां तुमें हमारे प्लैन के बारे में कैसे मालूम पड़ा खेल तो तुमने अच्छा खेला और मैं उसमें फज भी गया था लेकिन कहते हैं न अच्छे लोगों के साथ गलत नहीं होता और वही मेरे साथ हुआ इस नकली मनोहर का मुझसे मिलना उन गुंडों से मुझे बचाना वहां तक सब सही चल रहा था लेकिन जब ये नॉर्मल मनोहर से पावरफुल मनोहर में अदला बदली कर रहा था तो इसने मुझे पीशे मूरने को कहा था वही पे एक गाड़ी लगी हुई थी उसके शीशे में मुझे तुम सब का प्लैन देख गया था मैंने देख लिया था कि कैसे इसने अपनी जगा बदली बेवकूफ सारा प्लैन खराब कर दिया पर बोस वो तो आपकी ही गाड़ी थी और आप नहीं वहां लगाई थी चुप करो वही तुम्हारा सारा प्लैन मेरे सामने आ चुगा था लेकिन मैंने सोचा वैसे भी मेरी बैटरी डिस्चार्ज होई चुकी है तो इस नाटक को चलने देते हैं लेकिन फिर भी तुम नहीं बचोगे कबीर कुछ नहीं होने वाला है मुझे तुम्हारे इन गोलियों से और तुम्हें एक्टिंग करने की बहुत शौक है तुम सहीं सुरू करते हैं चलो अब बाकियों की बारी मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा एक सेकेंड लगता है मेरी बैटरी डिस्चार्ज हो रही है मुझे तुरंत यहां से निकलना होगा वरना ये मुझे मार देगा रुको कबीर लगता है इसकी बैटरी डिस्चार्ज होने वाली है यहीं सही मौका है इसे पकड़ने का मैं जान चुका हूँ कबीर तुम्हारी पावर डिश्चार्ज हो रही है खुद बखुद रुख जाओ जिन्दा छोड़ दूँगा क्या करूँ अब मैं सच में फसने वाला हूँ अर्य यार अब तो मैं पक्का गया रुख जाओ कबीर नहीं तो मैं गोली चला दूँगा रुखना ही पड़ेगा तो बताओ कबीर क्या चाहते हो अब तो पावर्स भी डिश्चार्ज हो गई है जल्दी फैसला करो पावर्स देने वाले हो और हाँ जल्दी मतलब जल्दी अपनी पावर्स को वापस से चार्ज करने के लिए मेरा टाइम वेस्ट करने की सोचना भी मत अगर इसे पावर्स नहीं दिया तो ये गोली चला देगा तीन दो एक ये क्या हुआ गोली हवा में रुख गई और ये कौन सी नई पावर्स है ये क्या है सामने गोली है हट जाता हूँ अच्छा तो लगता है इसमें और भी कई सारी पावर्स हैं और इस वाली पावर्स के मदद से मैं इन गोलीों को कंट्रोल कर सकता हूँ खत्म कर दो इसे अब इसका कैसे सामना करूँ मुझ क्या देख रहा है मार चारो एक साथ मारो अब ये देखो तुमने बार बार मुझे चोट पहुँचाने की कोशिश की जूटा मनोहर बना के मेरे भावनाओं की साथ खिलवार की लेकिन अब तुम्हारे फैसले का वक्त आ चुका है देखो इस गोली को इस पे मेरा नहीं तुम्हारा नाम लिखा है अब माफी मांगने का वक्त जा चुका है जैसा तुमने दूसरों के लिए चाहा तुम्हें वही मिला तुम्हारे इस हालत के जिम्मेदार तुम खुद हो वैसे ये न्यू पावर्स तो काफी खतरनाक है और ये सूट तो और भी अच्छा है ये पावर्स बिल्कुल बेंटेन की तरह है हर सिचुएशन के लिए एक अलग हीरो और हर हीरो की एक अपनी स्पेशल पावर है पिछले giveaway winner का announcement community post में हो चुका है और इस वीडियो से भी 3 winners बनेंगे बस आपको अपनी UID comment box में डाल देनी है और तीनों को 11,000 diamond का gift मिलेगा store से और ये हम लोग तब तक करते रहेंगे जब तक 20,000 diamonds पूरे ना हो जाए थैंक यू फॉर 3 million subscribers वैसे story यहां खतम नहीं हुई है आगे बहुत कुछ बाकी है